Hello Friends, Welcome Back once again विक्रम लेंडर का क्या हुआ, विक्रम लेंडर अभी कहां पे है और विक्रम लेंडर ने मून के सर्फिस पे क्रेश लेंडिंग क्यों करी जहां दोस्ते यह almost confirm हो चुका है कि विक्रम लेंडर ने मून पे क्रेश लेंडिंग करी बट क्या ऐसी तक्निकी खराबी आ गई जिसकी वज़ा से उसे मून पे क्रेश लेंडिंग करना परा और क्यों अभी भी इस रो जो है उससे संपर्क नहीं साथ पा रहा है जबकि almost यह discover हो चुका है कि वो मून के सर्फिस पे कहां पे मौजूद है इस वीडियो के मादम से दोस्तो हम यही चीज जानने की कोशिश करेंगे दोस्तो मैं सबसे पहले यह बात आपको बता दूँ जिसे सुनके आपको खुशी ही नहीं गर्व का भी अनुवव होगा कि चंद्रियान दो मिशन इसरो का ऐसा complex और advanced मिशन था जिसे आज तक दुनिया के किसी भी देश ने करने की सोची भी नहीं नहीं नासा ने और नहीं किसी और space agency ने इसरो का चंद्रियान दो मिशन बेसिकली चंद्रमा के south pole को study करने के लिए बनाया गया था जिसके different different phases थे जिसके different different parts थे जिसके बारे में दोस्तों मैं पहले ही अपने एक वीडियो में आपको बता चुका हूँ अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज उसे देखे ताकि आपको इस mission की पूरी जानकारी मिल सके दोस्तों चंद्रियान दो mission में वीकरम लेंडर का moon की surface पे crash landing हो चुका है बट इसके बावजूद भी दुनिया के बड़े बड़े जेश चाहे वो US हो, USSR हो या इसरायल हो इस mission की बहुत ही तारीफ कर रहे हैं तो चलिए दोस्तों अब हम अपने main मुद्दे पर आते हैं और वीकरम लेंडर की बात करते हैं दोस्तों इसरो ने finally अपने वीकरम लेंडर को moon के surface पे track कर लिया है उसे thermal imagining के through trace कर लिया है और वीकरम लेंडर से communication स्थापित करने की कोशिश की जा रही है बट क्या ऐसा reason था जिसकी वज़े से वीकरम लेंडर के साथ communication टूट गया जिसकी वज़े से वीकरम लेंडर ने moon के surface पे crash landing करी दोस्तों वीकरम लेंडर जब descend कर रहा था moon के surface की तरफ तो उसको soft landing करवाने के लिए उसमें 4 thrusters लगे हुए थे जिसे on-off on-off होना था और उसी से वो soft landing करता moon के surface पे बट दोस्तों किसी वज़े से किसी technical problem से ये thrusters सही तरीके से काम नहीं कर पाए सबसे पहले तो इस रो का संपर्क जो है वीकरम लेंडर के साथ तूट गया उसके बाद ये thrusters जिने on-off on-off हो करके वीकरम लेंडर को safely moon के surface पे land करवाना था वो नहीं हो पाया और वीकरम लेंडर अपने position से जहां पे इसे land करना था उस position से 500 मीटर दूर पाया गया उसे 500 मीटर दूर उस location से trace कर लिया गया है दोस्तो वीकरम लेंडर को moon के surface पे trace करने में मदद करी है चंद्रियान 2 के साथ गए orbiter ने जो चंद्रमा की continuously orbiting कर रहा है above 100 km from the moon surface बट फ्रेंड्स अब क्या क्या वापस इस रो अपने वीकरम लेंडर को यहां से operate कर पाएगा क्या वापस उसे उस position में ला पाएगा जिस position में उसे बेजा गया था और क्या विकरम लेंडर सच मुझ में वो काम कर पाएगा जिसे वहां पे बेजा गया था तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि इस रोग continuously विकरम लेंडर के साथ communication बनाने की कोशिश में लगा हुआ है बट अभी तब कोई भी communication established नहीं हो पाया है जिस तरीके से खबरे आ रही है और जिस तरीके से अनुमान लगाया जा रहा है उस तरीके से लग रहा है कि सायद ही ये ऐसा हो पाए क्योंकि विकरम लेंडर ने मून के surface पे कुछ इस तरीके से crash landing करी है कि उसके communication equipments जो है वो distort हो गए हैं खराब हो गए हैं जिसकी वज़ा से इस तरो के continuous कोशिस के बावजूद भी कोई भी communication विकरम लेंडर के साथ established नहीं हो पाया है दोस्तों जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आपको पहले ही बता है कि विकरम लेंडर का life span जो मून के surface पे है वो just 14 days है तो ये काम अगर 14 दिनों में हो जाता है और बिटर के थुरू तो हो पाएगा otherwise it seems to be dead now दोस्तों भले ही हमने अपना विकरम लेंडर कोया है उससे जुरी हुई उमीदे खोई है बट किसी भी तोर पे हमें निराश नहीं होना चाहिए और किसी भी तरीके से हमें ये नहीं करना चाहिए कि ये mission unsuccessful रहा है इस रो का चंद्रियान दो mission ऐसा complex mission था जिसे आज तक दुनिया के किसी भी देश ने किसी भी space agency ने करने की सोची भी नहीं उसे इस रो ने कर दिखाया और 90 to 95% success किया है चंद्रियान दो के साथ छोड़ा गया और्बिटर आज भी पूरे तरीके से काम कर रहा है दोस्तों और वो continuously चंद्मा के surface से 100 km चंद्मा की और्बिटिंग करते हुए सारी जानकारी इकठी कर रहा है जो आगे आने वारे टाइम में पूरी दुनिया को बहुत ही जरूरत हो दोस्तों इसरों ने जिस तरीके से चंद्रियान दो मिशन को अंजाम दिया है जिस तरीके से पूरा करने की कोशिश करी है मेरी नजर में ये 100% है और इसी वज़ाशे शायद दुनिया के सभी देश चाहे वो US हो इस चीज़ की बहुत तारीफ कर रहे हैं और अपने अपने स्पेस फिल्ड में इसरों से मदद मांग रहे हैं कि उनकी भी मदद इसरों करें दोस्तों हमें इस बात का बहुत ही गर्व होना चाहिए और अपने स्पेस एजनसी पे पूर्ण विश्वास करना चाहिए इसरों ने अपनी बदलत जो आज मुकाम हासिल कर रखा है दुनिय